हम स्टार्ट कर रहे हैं आज एक नई सीरीज़ जिसका नाम होगा home gym series. और home gym आपका बनाने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत है और इक्विपमेंट्स कौन-कौन से लगेंगे और क्या-क्या मंगा सकते हैं आप, इस सीरीज़ में हम ये बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो ये चीज़ जान लो कि सिर्फ आपके पास दो Dumbbells है एडजस्टेबल, तो उससे भी आप पूरा वर्कआउट कर सकते हो। और वो डंबल वर्कआउट प्लान जो है वो सेल के लिए अवेलेबल है, आपको मिल जाएगा। आप मुझे डीएम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट कर सकते हैं to get the program. Home gym की जब बात करें तो मेरा home gym कुछ टाइम लगा था मुझे बनाने में, क्योंकि धीरे धीरे मैं जैसे जैसे पैसे कमा रहा था वैसे वैसे मैंने home gym में चीज़ें मंगाई है। तो आप जैसे एंटर करेंगे तो आपको सबसे पहले दिखेंगे नीचे मैट पर रखे हुए Dumbbells. डंबल रैक एक ऐसी चीज़ है जिसमें मैं इन्वेस्ट करना चाहता था, बट मैं मैंने करा नहीं because दूसरी चीज़ें लेना मेरे को ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा। और डंबल ज़मीन से भी हम लोग उठा सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। तो Dumbbells आपको अलग अलग टाइप के मिलेंगे, फिक्स डंबल भी दिखेंगे यहाँ पे, अलग अलग प्लेट्स भी दिखेंगी, अलग अलग रॉड्स भी दिखेगी। तो हर एक चीज़ की अपनी यूएसपी है, हर एक चीज़ का अपना फ़ायदा है। तो ये अलग अलग टाइप के Dumbbells और प्लेट्स यहाँ पे आपको दिखेंगे। इसके बाद आप सीधे सीधे जाएंगे, बहुत बड़ा जिम नहीं है बट मैं स्टिल धीरे धीरे छोटी छोटी चीज़ों में कवर करूँगा। तो यहाँ पे दो पीवीसी पाइप पड़े हैं, ये warm-up में मेरे काम आते हैं। एक Barbell पड़ी है पुरानी सी जंग लगी हुई, जो ईजी कर्ल बार जिसको कहते हैं, इस पर ट्वेंटी एट एम एम वाली प्लेट्स लगती है जो कि मैंने डंबल पे लगा रखी है, वही लग जाती है इसमें। एक रॉड पड़ी हुई है पीछे की तरफ, ये जंग लगी हुई है, इसको मैं यूज़ नहीं करता हूँ, ये बहुत साल पंद्रह बीस साल पुरानी रॉड है, कम से कम पंद्रह साल तो होगी ही पुरानी। फिर आपको दिखेगी एक साइकिल, ये काफ़ी पुरानी साइकिल है और कार्डियो में काम आती है मेरे। और फिर आप थोड़ा सा शिफ्ट होंगे तो टायर दिखेंगे। कन्वेंशनल डेडलिफ्ट करनी होती है जब भी मुझे, तो मैं टायर रख के फिर करता हूँ ताकि ज़मीन पे इम्पैक्ट नहीं पड़े और आवाज़ ज़्यादा क्रिएट नहीं हो। उसके बाद आपको एक बेंच दिखेगी लकड़ी की। नई बेंच लेने से पहले इस लकड़ी की बेंच पे ही मैं सारी एक्सरसाइजेस करता था, चेस्ट वगैरह सब कुछ। तो ये पुरानी बेंच है मेरी, मेरे दिल के बहुत करीब है इसलिए मैंने यहाँ रख रखी है। फिर उसके बाद आपको दिखेगा एक वाइट बोर्ड। वाइट बोर्ड पर मैं लिखता हूँ कि क्या वर्कआउट करना है, कैसे करना है, ताकि मैं शाम को वापस घर आऊँ तो मेरे को मन हो वर्कआउट करने का। यूजुअली तो मैं जिम्स में ही वर्कआउट करता हूँ, घर पे नहीं करता हूँ, क्योंकि मैं तीन से चार जिम ट्रेनिंग देने ऑलरेडी जाता ही हूँ, तो मेरे को लगता है वहीं पे कर लूँ, यहाँ पे घर पे आके नहीं करना पड़ेगा, टाइम भी बचता है। तो यहाँ पे मैं वर्कआउट प्लान्स लिख सकता हूँ, सब कुछ लिख सकता हूँ जब भी मैं चाहूँ, ताकि मुझे फॉलो करने का मन हो घर में वापस आऊँ तब, क्योंकि मैंने लिखा था सुबह कि मुझे वर्कआउट करना है। इसके बाद आप थोड़ा सा आगे आएंगे तो मैट दिखेगी आपको, इस पर प्लेट्स दिखेगी आपको। ये Olympic barbell के लिए प्लेट्स रखी हुई है मैंने। अब मेरे पास दो टाइप की प्लेट्स है, एक तो रबर वाली है जो नॉर्मल सी है और एक कास्ट आयरन वाली जो कि BullrocK company से है। और काफ़ी अच्छी प्लेट्स है दोनों, काफ़ी साल से यूज़ कर रहा हूँ, दो साल हो गए almost, and they are very sturdy. और इसके बाद आपको दिखेगी Sqaut Rack. Sqaut Rack Decathlon या डेकेथलॉन जो भी आप बोलना चाहें उस कंपनी से मैंने मंगाई है। और एक चीज़ याद रखना, मैं इंग्लिश लेसन नहीं लेता हूँ यहाँ पे, मैं आपसे डिस्कशन कर रहा हूँ कि आपको home gym कैसे बनाना है, तो मेरी इंग्लिश पे ध्यान मत देना, मैं फिटनेस कंटेंट बनाता हूँ। नेक्स्ट चीज़ आपको दिखेगी Barbell दिखेगी, एक बड़ी और एक छोटी, दोनों Olympic barbell है और दोनों का काफ़ी अच्छा यूज़ मैं करता हूँ और लोगों को भी करवाता हूँ जो भी मेरे पास एक्सरसाइज करने घर पे आते हैं।
एक रॉड आपको दिखेगी इसमें ही पीछे लगी हुई, जो कि सरिया वाली रॉड है, मैं जिसको सरिया कहता हूँ क्योंकि उसमें कोई भी मूवेबल मूवेबल पार्ट्स नहीं होते, सीधा एक रॉड होती है। ये रॉड आपको तभी लेनी चाहिए जब आपका कॉस्ट, जब आपका बजट कम है। अब बजट कम है तो क्या होगा इसका फ़ायदा कि ये रॉड में जो वेट लगेगा वो सेम वेट होगा जो आप एडजस्टेबल डंबल में लगाओगे, तो आपको अलग से वेट्स खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो कॉस्ट बचाना है, अगर आपको बजट आपका कम है, आपको पैसे बचाने हैं तो आप ये रॉड ले सकते हैं पतली वाली। लेकिन ये रॉड में क्लीन और जर्क और काफ़ी सारे मूवमेंट जो आप वेट लिफ्टर्स करते हैं वो नहीं कर पाएंगे क्योंकि मूवेबल पार्ट्स नहीं है, तो बायोमैकेनिकली ये आपके लिए सही नहीं होगी। तो ये तभी लेना जब आप बेंच प्रेस, स्क्वाट और डेडलिफ्ट करने की सोच रहे हो। लेकिन दिक्कत यह है कि हैवी वेट लगाओगे तो ये रॉड बेंड हो जाती है और बेंड होने के बाद फिर आपकी रिस्ट मूव करेगी जब भी आप चेस्ट या कुछ करने जाएंगे इस रॉड पे। अब सारी एक्सरसाइजेज जो आपको नेसेसरी है वर्कआउट करने के लिए, बॉडी बनाने के लिए, वो आप घर पे कर सकते हो अगर आप हैवी इनफ वेट मंगा लेते हो तो, और रेजिस्टेंस बैंड भी अच्छे खासे मंगा लेते हो तो सब कुछ हो जाएगा। तो रेजिस्टेंस बैंड ये रहे कुछ यहाँ पे लगे हुए हैं जिस पे आप चेस्ट कर सकते हो, बैक कर सकते हो, बाइसेप कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। रेजिस्टेंस बैंड का फंक्शनैलिटी बहुत ज़्यादा है, मल्टीपर्पज़ है। और इसके बाद आपको दिखेंगे दो कांच जो मैंने जिम में लगा रखे हैं। और ये कांच इसलिए नेसेसरी है क्योंकि जब भी आप अकेले वर्कआउट कर रहे होते हैं तो आपको पता नहीं होता आप सही कर रहे हैं गलत कर रहे हैं। जिम में यूजुअली आपके दोस्त होते हैं, वो बोल देते हैं कि यार ये सही कर रहा है, ये भाई तो गलत कर रहा है। तो अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप डायरेक्टली कांच में देख के खुद की फॉर्म सही कर सकते हैं। तो दिस वॉज माई जिम. कुछ अगर छूटा होगा तो मैं नेक्स्ट वीडियो से वैसे भी कवर करने वाला हूँ every single thing, every single product और equipment को मैं रिव्यू करूँगा धीरे धीरे। तो अगर कुछ छूट रहा हो तो I am sorry for that. And this was my home gym review, review और एसेंशियल्स आपको क्या क्या चाहिए जिम में एक्सरसाइज करने के लिए। तो आई होप वीडियो पसंद आई होगी आपको and I hope you are looking forward to seeing more videos like this. अब हम करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में Barbells का रिव्यू और thank you for watching, have a nice day, bye bye.